तो गाईज आए इस वीडियो के मदद से जानते हैं कि किसी भी Excel के वैल्यू को कैसे स्प्लीट किया जाता है तो जैसा कि आप यहां देख रहे हैं नेम और रोल नंबर है यहां पर हमें नेम और रोल नंबर को अलग करना है तो इसके लिए सबसे पहले जिस सेल को अलग करना ह है जितने सेल को सबको सेलेक्ट किजिए उसके बाद डाटा पर जाएए डाटा पर जाने के बाद आपको टेक्स्टू कॉलम दिखेगा टेक्स्टू कॉलम पर क्लिक किजिए यहां पर आपको डी लिमिटेट पर ही क्लिक रखना है उसके बाद नेक्स्ट करना है और यहां झाल झाल